जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयोः श्रित्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। परम पूज्य Swami Gautamanandaji Maharaj, स्वामी अन्य संन्यासी वृंद जो स्टेज पर बैठे हैं, जो स्टेज के सामने बैठे हैं, सभी संन्यासी वृंद, भक्तगण, सभी माँ की संतानें, सबकी माँ शारदा देवी। हम लोग रंग शारदा ऑडिटोरियम में माँ शारदा देवी के बारे में सोच रहे हैं। यहाँ जितने संन्यासी बैठे हैं, जितने गृहस्थ भक्त बैठे हैं, जितने वॉलंटियर हैं, ये सभी माँ की संतानें हैं। और जो ऑनलाइन देख रहे हैं वो भी माँ की संतानें हैं, और जो नहीं देख रहे हैं वो भी माँ की संतानें हैं। चाहे पुरुष हो, चाहे स्त्री, या बालक हो, या वृद्ध, गरीब हो, पैसा वाला हो, उच्च वर्ण हो, निम्न वर्ण हो, माँ सबकी माँ है, क्योंकि वह जगत जननी है। जिस माया की, जिसकी शक्ति से समस्त विश्व का सृजन होता है, स्थिति होती है, संहार होता है, ऐसी जगदम्बा स्वामी विवेकानंद ने कहा था जीवंत दुर्गा। ये जीवंत दुर्गा के रूप में हम सभी उसके बाद संतानें हैं। उसके अलावा जब उन्होंने मनुष्य रूप धारण किया, तब उनका प्रेम, असीम प्रेम, उनकी ममता चारों ओर थी। उसमें सभी लोग थे, संन्यासी भी थे, गृहस्थ भक्त भी थे, जो उच्च वर्ण के थे, निम्न वर्ण के थे, जिनको हम लोग धुतकारते हैं, जिनको हम लोग अवहेलना करते हैं, ऐसे लोग भी थे। मां किसी की अवहेलना नहीं कर सकती थी, मां किसी की अवहेलना नहीं कर सकती थी। मां ने खुद ने कहा था, आमी सतेरो मां असतेरो मां, मैं सज्जन की भी मां हूं, दुर्जन की भी मां हूं, तुम जैसे हो मेरे पास चले आओ। और फिर एक बहुत अच्छी बात बोलती है, यदि मेरी संतान धूल कीचड़ से अपने आप को सान ले, तो मां होने के नाते क्या मेरा ये कर्तव्य नहीं है कि मैं उनको गोद में उठाऊं? और ये तो हम देखते हैं संसार में, छोटा बच्चा होता है, पिताजी खिलाते हैं और फिर बच्चे ने गंदा कर दिया, ए चलो चलो चलो, एकदम छोड़ देते बच्चे को। पर मां क्या ऐसा करती है? नहीं, मां उसको उठाती है, उसको नहलाती है, उसको ठीक करती है, काजल लगाती है ताकि नजर न लग जाए। फिर पिताजी बोलते लाओ लाओ मेरे गोद में लाओ। <laughs> तो पिताजी माताजी में ये अंतर है। तो मां कहती मैं तो मां हूं ना, मां होने के नाते यदि मेरी संतान धूल कीचड़ से अपने आप को सान ले, तो माता होने के नाते क्या मेरा कर्तव्य नहीं है उनको उनको साफ करके मैं अपनी गोद में लूं? मां सदैव हमको अपनी गोद में लेने के लिए तैयार है, चाहे किसी भी अवस्था में हो।
इनको किसी ने पूछा था, माँ बाकी सब समय तो देखते हैं शक्ति पहले चली गई और अभी आप अभी भी जिंदा है। उनको पूछ दिया, क्योंकि हमको मालूम है चौंतीस वर्षों तक, दीर्घ वर्षों तक श्री माँ शारदा देवी इस धराधाम पर रही। श्री रामकृष्ण देव के अठारह सौ छियासी में अंतर्धान होने के बाद फिर माँ तो गई उन्नीस सौ इक्कीस में। तो उन्होंने उत्तर दिया, बेटा श्री रामकृष्ण देव मुझे ईश्वर के मातृ रूप मातृ रूप का प्रचार करने के लिए रख के गए हैं यहाँ पर, इसलिए मातृत्व का इतना वहां पर उनका प्रकाश होता है उनके जीवन में, उसी लिए मानो श्री रामकृष्ण देव ने उनको रखा था। तो किसी ने पूछा कि माँ आप क्या सबकी माँ हो? बोले हाँ। ये पशु पक्षी की भी? हाँ उनकी भी माँ हूं। और सचमुच में माँ के पास एक तोता था, गंगाराम उसका नाम था। माँ बोलती थी, सब उनको बोलता सीताराम सीताराम बोलता था। फिर जब उसको भूख लगती थी, माँ माँ चिल्लाता था, तुरंत माँ आती थी, हाँ खाने को देती थी। तोताराम भी, वो तोता भी जानता है कि माँ बोलने से माँ आएगी और मुझे खाना खिलाएगी। एक बछड़ा था, वो भी जैसे ही माँ माँ चिल्लाता था तो तुरंत माँ वहां पर जाकर उसको खाना देती थी। एक बिल्ली थी माँ के घर में, अब वो बिल्ली दूध चुराती थी। वहां पर ज्ञान महाराज थे ब्रह्मचारी, उनको बड़ा गुस्सा आता, बोले माँ आज ये दूध चुरा लिया आपकी बिल्ली ने। माँ का लॉजिक सुनिए, माँ का तर्क सुनिए। माँ के देख बेटा, वो रहती यहां पर है, खाती यहां पर है, और उनका तो धर्म ही चोरी करना है, कोई उसको प्रेम से तो खिलाएगा नहीं, तो उसने अपना धर्म का पालन किया है, दूध चोरी किया है। और एक बार तो हद हो गई, ज्ञान महाराज के बिछाने को ही बिल्ली ने गंदा कर दिया। अब तो डंडा लेकर के मारने के लिए आए, जैसे ही डंडा लेकर मारने के आए, अरे माँ ने कहा अरे अरे उसको मारो मत, मारो मत। फिर उसने कहा देख बेटा, बिल्ली रहती यहां पर है, खाती यहां पर है, अब ये सब करने कहां जाएगी, इसलिए तेरे बिछाने पर कर दिया। <laughs> तो मैं उसको साफ कर देती हूं, उसको मारना मत। और जब बाहर भी गई तब जाके बोली बेटा बिल्ली को मारना मत। और फिर बाद में एक बार ऐसा हुआ कि ज्ञान महाराज ने मारा था तो माँ को दुख हुआ था, उसके बाद से उन्होंने बिल्ली को मारना बंद कर दिया। तो सभी की माँ है, पशु पक्षी भी माँ है, सबकी माँ है। तो उनको किसी भक्त ने पूछा, माँ तुम हमारी कैसी माँ हो? तो माँ ने क्या उत्तर दिया, আমি তোমার সত্যিকারের মা, কথার কথা মা নয়, গুরুপত্নী নয়, পাতানো মা নয়, সত্যিকারের মা। मैं तुम्हारी सचमुच की मां हूं, केवल गुरु पत्नी नहीं, कहले कहने की मां नहीं, सौतेली मां नहीं, मैं तुम्हारी सचमुच की मां हूं। यह है मां शारदा देवी, हम सबकी जननी।
वो सन्यासियों की माँ थी। अभी स्वामी सत्यदेवानंद जी महाराज ने तो बहुत बढ़िया अरेंजमेंट किया है खाने पीने का। दो दिन से अच्छा खा रहे हैं, आज भी जरूर से अच्छा खाना मिलेगा ऐसी पूरी आशा कर सकते हैं। पर ये सब सत्यदेवानंद जी महाराज के कारण नहीं है, उसका कारण है माँ शारदा देवी। क्यों क्यों क्यों? क्योंकि माँ शारदा देवी ने बोध गया में प्रार्थना की ठाकुर को, हे ठाकुर, यहाँ पर ये सन्यासी लोग किसी मठ में गए थे, वहां देखा माने कि बहुत अच्छा वहां खाने पीने रहने का अरेंजमेंट है, और मेरी संतानें बोले यहाँ ये सन्यासी लोग इतने आराम से रह रहे हैं, इतना अच्छा खाना खा रहे हैं, और मेरी संतानें दर दर भटक रही है और भिक्षा खा कर खा रही है। तो उन्होंने प्रार्थना की, हे ठाकुर, तुम्हारे नाम से जो अपना संसार का त्याग करे, परिवार को छोड़कर आए, ऐसी ऐसी आशा, ऐसा आशीर्वाद करो कि ऐसा जो सन्यासी बने अपना घर बार छोड़ करके उसको खाने की कोई तकलीफ न रहे। ये प्रार्थना उन्होंने की थी, इसलिए हम अभी खाना खा रहे बढ़िया। इतना अच्छा खाना खा रहे हैं कि लोगों को अच्छा नहीं लग रहा है। अभी 150वीं जयंती पर एक युवा सम्मेलन हुआ था, अखिल भारतीय युवा सम्मेलन, दस हजार युवा आए थे। उसमें प्रश्नोत्तर में एक युवक ने पूछ दिया कि आप लोग तो बड़े मजे में हैं, इधर स्वामी विवेकानंद ने कहा था सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग, आप लोग तो दिखते हैं, आपका लाइफस्टाइल तो बहुत मजेदार है। तो मैंने फिर उत्तर दिया, भाई इसका कारण यह है कि हम लोग स्वामी विवेकानंद को फॉलो नहीं कर रहे, माँ शारदा को फॉलो कर रहे हैं। ये पूरा अरेंजमेंट है माँ शारदा का है। किसी भक्त को पूछा गया कि ये रामकृष्ण देव, शारदा देवी, स्वामी विवेकानंद, तीन में तुमको कौन से ज्यादा अच्छे लगते? बोले तीनों अच्छे लगते। नहीं, सबसे ज्यादा अच्छा कौन लगता है? बोले सबसे ज्यादा माँ शारदा देवी। क्यों? बोले स्वामी विवेकानंद के पास जाते हैं तो एक ही बात बोलते, काम करो, काम करो, काम करो, लोगों के लिए सेवा करते करते मर जाओ। अब रामकृष्ण देव के पास जाते हैं, अरे ईश्वर प्राप्ति मनुष्य जीवन का लक्ष्य है, बस साधन भजन करो, साधन भजन करो, साधन भजन करो। और माँ के पास जाते हैं, माँ क्या बोलती है? बेटा खा ले। माँ की एकमात्र डिमांड है बच्चा खाए और आराम से रहे, आनंद में रहे। ये हम लोग अभी आनंद में हैं, ये माँ की कृपा है और माँ की प्रार्थना के कारण है। और उस समय प्रार्थना की माने तो उसके बाद में आज भी हम लोग जब ट्रेन में भी जाते हैं तो खाने पीने के कोई प्रॉब्लम नहीं रहता। सब लोग बोलते कुछ साथ में ले जाइए, कुछ जरूरत नहीं, माँ पूरा अरेंजमेंट करती है। स्विट्जरलैंड में भी वो अरेंजमेंट करती है और दुबई एयरपोर्ट में भी अरेंजमेंट करती है, मैंने देखा है। तो माँ अभी भी ऑपरेट कर रही है। उनकी कृपा से आज तक अभी सन्यासी जितने ज्वाइन किए हैं Ramakrishna Mission में, किसी को खाने पीने के कोई अरेंजमेंट नहीं, बल्कि अभी शायद माँ को प्रार्थना करनी पड़ेगी ठाकुर इतनी सारी तुमने कृपा कर दी, सब मोटे हो रहे, थोड़ा कम करो कृपा।
अठारह में प्लेग आया, स्वामी विवेकानंद गरीबों के प्रति इतने जब उनका दिल ये हो गया, वहां पर उनकी तबीयत खराब थी, फिर भी वो दार्जिलिंग में थे, वहां से तुरंत आए कलकत्ता और तुरंत राहत कार्य शुरू किया और उन्होंने ऐलान कर दिया किसी को कलकत्ता छोड़ने की जरूरत नहीं है, बहुत बड़ा रिलीफ वर्क Ramakrishna Mission द्वारा शुरू होगा। तो गुरु भाइयों ने कहा स्वामी जी आपने तो बोल दिया पर फंड तो कुछ आया ही नहीं, डोनेशन आया नहीं है, तो कैसे रिलीफ करेंगे? स्वामी जी ने क्या कहा, क्या बात है, अरे हम लोग सन्यासी, हम लोग तो पेड़ के तले रह जाएंगे, वृक्ष तले रह जाएंगे, ये नई अभी जमीन खरीदी है बेलूर मठ की, उसको बेच देंगे, उसके पैसे से रिलीफ करेंगे। अब गुरु भाई लोग तो बड़ी चिंता में पड़े, अभी ये जमीन बेलूर मठ की चली जाएगी तो Ramakrishna Mission कहाँ रहेगा, हेडक्वार्टर ही गया तो फिर हेडक्वार्टर, फिर Ramakrishna Mission रहेगा कहाँ? परंतु स्वामी विवेकानंद तो रुद्र स्वरूप कभी कभी हो जाता है, शिव स्वरूप है, तो इसलिए किसी को बोलने की हिम्मत नहीं हुई। फिर हाई कोर्ट, हाई कोर्ट माने माँ शारदा देवी, माँ को बोला माँ कि इस प्रकार से स्वामी विवेकानंद नरेन ऐसे बोल रहे हैं। तो माँ ने बुलाया, तो बोला हाँ माँ मैंने सोचा है कोई राहत, इतना सब लोग दुखी हैं तो राहत कार्य करेंगे, जरूरत होगी, हम लोग तो पेड़ के तले रह जाएंगे, मैं जमीन बेच दूंगा। माँ ने कहा बेटा तुम लोग को तो रामकृष्ण देव ने तैयार किया है, तुम लोग के पास इतनी त्याग तपस्या है, तुम लोग अवश्य रह सकोगे पेड़ के नीचे, पर ये Ramakrishna Mission को एक दो दिन के लिए नहीं, पांच दस साल के लिए नहीं, ये तो हजारों वर्षों के लिए है। मेरी और संतानें आएगी वो तुम्हारे समान कठोर तपस्या नहीं कर पाएगी। उनको मालूम था हमारे समान सन्यासी आने वाले हैं, उनको टाइम टू टाइम खाना चाहिए, रहने की भी व्यवस्था चाहिए। तो माँ को पहले से पता पड़ा था हम लोग आने वाले हैं, तो उन्होंने कहा अरे मेरी बाकी जो संतान है वो लोग पेड़ के नीचे नहीं रह पाएगी, तुम्हारे समान तपस्या नहीं कर पाएगी, उनको टाइम टू टाइम खाना चाहिए, अच्छा खाना चाहिए और रहने की भी व्यवस्था चाहिए। तो इसलिए माँ ने कहा देखो बेटा ये तो एक दो साल के लिए नहीं, हजारों जन्मों के हजारों साल के लिए है, ये बेलूर मठ की जमीन मत बेच। और दूसरी बात उन्होंने देखो श्री रामकृष्ण ने कहा था वो शारदा है, सरस्वती है, ज्ञान देने के लिए आई है। हम लोग सिर खुजलाते, अंगूठा छाप मनिया डालता है, अंगूठा लगाती है, वो शारदा सरस्वती कैसे होगी? पर मां शारदा ने लीगल पॉइंट उठाया, अच्छा नरेंद्र ये जमीन तेरी है क्या? नहीं मां, मैंने ट्रस्ट को दे दी है। तो जब ट्रस्ट को दे देगी तो ट्रस्टी को बिना पूछे तू जमीन बेच सकता है? नरेंद्र नाथ ने कान पकड़ा, बोले हाँ मेरे को ट्रस्टी को तो पूछना पड़ेगा। बोले ट्रस्टी आके मुझे बोल के गए हैं कि उनको जमीन बेचने की कोई इरादा नहीं है। नरेंद्र नाथ को, स्वामी विवेकानंद को हार स्वीकार करनी पड़ी हाईकोर्ट के सामने और वो जमीन बिक, जमीन रह गई। यदि बेलूर मठ की जमीन उस समय बिक जाती तो न तो ये Ramakrishna Mission रहता, न Ramakrishna Math Mumbai का हम लोग Centenary सेलिब्रेशन मनाते और न ही हम लोग यहां बैठते।
ये सब स्वामी विवेकानंद ने जो माँ शारदा ने जो बचाया हम लोगों को, उसके कारण है। और माँ सबकी माँ थी, क्रांतिकारी की माँ थी। क्रांतिकारी लोग आते थे, माँ शारदा बुला के बोलती थी जल्दी जल्दी खाना खा के बेटा चले जा, क्योंकि रात को सीआईडी ऑफिसर रोल आता था, सब देखने के लिए कौन कौन आता है मठ में। अब ऐसा हुआ कि सब पता पड़ गया तो वहां पर जो बंगाल के गवर्नर थे लॉर्ड कार्माइकल, उन्होंने अपनी स्पीच में थे, कई क्रांतिकारी ज्वाइन किए थे, उन सबको निकाल देना। तो जब माँ के पास आए, माँ तो, माँ तो क्रांतिकारी की माँ थी, बेटा उनको निकाल दोगे तुम Ramakrishna Mission से? वो लोग घर बार छोड़ के आए, बोले क्या करें माँ, नहीं तो, तो हम नहीं निकालेंगे तो इस प्रकार से शायद हो सकता है हमारी संस्था को बैन कर दे। तो माँ ने कितना सुंदर उन्होंने सुझाव दिया, तुम जाकर के गवर्नर को मिलते क्यों नहीं हो, क्यों नहीं बताते कि Ramakrishna Mission कोई पॉलिटिकल बॉडी नहीं है, केवल सेवा के लिए हम लोग समाज में रह करके समाज करते हैं, सेवा करते हैं, ये क्यों नहीं बताते? लॉर्ड कार्माइकल गए, अपॉइंटमेंट लिया। जब गवर्नर ने पहली बार इतिहास में ब्रिटिश गवर्नमेंट के गवर्नर ने माफी मांगी, क्षमा प्रार्थना, क्षमा की पत्र के द्वारा कि I am sorry for my remarks and I have got nothing but admiration for the activities of Ramakrishna Mission. ये उस समय की बात है, माँ शारदा देवी की दूरदर्शिता। इस प्रकार से माना कितनी बार ये संघ जननी ने न केवल इसको जन्म दिया है, इसका नर्चरिंग आज तक कर रही है। कितने सारे लोगों को माँ का इस प्रकार से प्रेम मिल रहा है। और माँ पतितों को भी माँ थी। एक बार दक्षिणेश्वर की बात है, रामकृष्ण देव के पास माँ रोज जाकर के थाली दे के आती थी और रामकृष्ण देव भोजन करते थे, फिर वापस जाकर के थाली। एक बार जा रही थी, किसी स्त्री ने कहा माँ देव मैं थाली दे के आती हूँ। तो वो लेके गए, पानी लेके थाली लेके गई और थाली रामकृष्ण देव के सामने रख गई। थोड़ी देर बाद माँ गई, खाली थाली वापस लौटने, देखा है थाली ऐसी पड़ी है, रामकृष्ण देव ने कुछ खाया नहीं है। क्यों जी आपने कुछ खाया नहीं? रामकृष्ण देव एकदम नाराज मुद्रा में है, कुछ बोल नहीं रहे। बोले आपने कुछ खाया नहीं, जानती नहीं हो उसका चरित्र कैसा है, जानती नहीं हो मैं ऐसे का स्पर्श किया हुआ खाना नहीं खा सकता, नहीं खा सकता, तो क्यों उसके हाथ से थाली भिजवाई? बोले क्षमा करो, गलती हो गई, अब खा लो। नहीं, पहले मुझे वचन दो कि अब तुम खुद थाली लेकर के आओगी, किसी के द्वारा नहीं भिजवाओगी। मां शारदे ने क्या, देखो मातृत्व कैसा रहता है, मां का मातृत्व कैसा था। मां श्री रामकृष्ण देव को साक्षात परमात्मा मान करके उनकी सेवा करती थी, पूरी आज्ञा का पालन करती थी, पर जहां मातृत्व की बात आती थी मां उनका बात नहीं, उनकी बात नहीं मानती। मां ने क्या कहा, मैं खुद ही आपकी थाली लेके आऊंगी, आऊंगी, पर यदि कोई मुझे मां कहकर पुकारेगा तो मैं उसको ना नहीं कर पाऊंगी, मैं मां हूं।
ऐसा कुछ भी नहीं है जो मैं उसको न दे सकूं। तो मां करके कोई पुकारेगी तो मैं ना नहीं कह सकूंगी। श्री रामकृष्ण देव को हार स्वीकार करनी पड़ी, चुपचाप खाने लग गए। उसके पहले भी दक्षिणेश्वर में देखते हैं स्वामी विवेकानंद, स्वामी ब्रह्मानंद, राखाल, नरेन, प्रेम बाबूराम, ये सब आते हैं। रामकृष्ण देव ने किया, देखो यहाँ पर आए हो, रात भर जप ध्यान करना है। रात का सब उन्होंने कोटा फिक्स किया, इसको इतना रोटी, इसको इतना रोटी। पूछा तो सबने दो दो रोटी ज्यादा लिया है। तब श्री रामकृष्ण देव ने श्री उसको बुलाया शारदा देवी को, क्यों जी इतनी ज्यादा रोटी क्यों दी? बोले देखो मैं मां हूं, मैं अपने संतानों को भरपेट खिलाऊंगी और फिर उनका आध्यात्मिक अकल्याण होगा तो कौन देखेगा? मां शारदा देवी। देखिए उनका कितना पावर है। मैं देखूंगी पर मेरे बच्चों को मैं भरपेट खिलाऊंगी, उसमें आपका कुछ नहीं चलेगा। रामकृष्ण देव को हार स्वीकार करनी पड़ेगी। तो ये है मां का मातृत्व। ये हमारे सन्यासियों की भी मां है, गृहस्थ भक्तों की भी मां है। साधु नाग महाशय जब जाते थे, मां मां की कृपा पिताजी से अधिक है, और उनको प्रसाद दिया, मां मां कहते कहते प्रसाद तो खा लिया, वो पत्तल भी खा गए। मां ने कहा भाई इसको पत्तल में मत देना, <laughs> थाली में देना, क्योंकि इसका इतनी भक्ति इतनी अधिक है। मास्टर महाशय ने वचनामृत पंथ लिखा, रामकृष्ण कथामृत, तो शुरुआत में ही माँ की वंदना की, माँ का आशीर्वाद मंगा और उनको ये समर्पित किया। तो माँ के कितने सारे ये थे, उनके गृहस्थ भक्त भी थे और सन्यासी भक्त थे, सबके ऊपर माँ की बड़ी कृपा थी। जब बेंगलोर में गई थी माँ, उस समय सभी लोग उनके प्रणाम करने आए। एक एक बच्चा था, एक लड़का था, वो निम्न जाति का था, उस समय जाति का तो बहुत अधिक था, तो सब लोग को अच्छा नहीं लगता था, पर माँ तो सबको, माँ के लिए सब बराबर है, तो वो वहां भी प्रणाम करता था। एक बार भक्तों ने कहा माँ ऐसा हम चाहते हैं, हम लोग एक साथ बैठ करके खाएंगे और आप भी रहेगी, हम भी रहेंगे, आपके साथ बैठ के हम खाना खाते हैं। माँ ने देख लिया कि ये लोग इस पसंद नहीं करते बच्चा के आने का, तो उसका नाम था आदिमूलम। तो उन्होंने कहा वो आदिमूलम को भी बुलाना पड़ेगा। अब उनको तो इच्छा नहीं थी, फिर बोला ठीक है, अब माँ उसके बिना नहीं मानेगी तो ठीक है माँ उसको आने दो। माँ ने वो आदिमूलम को बोला तू जरा जल्दी आना और अपने हाथ से सबको परोसना। अब ये लोग न उठ सकते हैं न कुछ कर सकते हैं, बैठ के खाना पड़ा आदिमूलम के हाथ से। और स्वामी निर्मलानंद जी ने डिक्लेयर किया, आज से हमारे देश में अस्पृश्यता निवारण आंदोलन का सूत्रपात हो गया।
ये कब की बात है? 1911 के बाद में 1915 में गांधी जी आए, बाद में उन्होंने अस्पृश्यता निवारण आंदोलन शुरू किया, पर उसके पहले माँ शारदा देवी ने हमारे देश में ये शुरू कर दिया। माँ सबकी माँ थी, दुर्जन की माँ, सज्जन की माँ, पापियों तापियों की माँ, अरे पागलों की माँ। माँ के परिवार में कौन कौन था मालूम है? एक थी पगली मामी, हंड्रेड परसेंट पागल। ये सूरबाला वो अब अबे हमें अभय मा, मामा की वो पत्नी थी, इसलिए सब लोग पगली मामी कह के पुकारते थे। वो तो कभी एक बार तो जलती हुई लकड़ी लेकर के माँ को मारने दौड़ी थी, ऐसी पगली थी। ऐसी हंड्रेड परसेंट पगली मामी की भी माँ थी। उधर साथ में कौन था? उनकी लड़की थी राधु, फिफ्टी परसेंट पागल। ये भी बैगुन लेके माँ को मारने आई थी, इतनी जीत करती थी, ऐसा करूंगी ऐसा करती। इसीलिए वहां पर फिजी में एक मुस्लिम महिला है, वो वहां पर आश्रम में आती, उसको हमारे स्वामी जी ने पूछा, वरिष्ठ स्वामी जी ने, भाई तुम क्यों आती हो, मुस्लिम है फिर भी। बोले मेरे को माँ शारदा देवी का जीवन बहुत अच्छा लगा। बोले कैसे? बोले मेरी एक लड़की है, वो बहुत हाइपर एक्टिव है, किसी प्रकार से मैं उसको संभाल नहीं पाती हूँ, पर जब माँ का जीवन देखा राधु को कैसे संभालती थी, तो मुझे पता लग गया कैसे राधु को, मैंने मेरी बच्ची का नाम भी राधु रख दिया है, तो कैसे और माँ राधु को संभालती थी, मैं इसको संभालती मेरी बच्ची को। तो देखिए माँ राधु फिफ्टी परसेंट पागल, उसको भी माँ संभालती। और नलिनी और माकू ये दोनों भतीजियां इतनी अच्छी थी कि वापस आई ससुराल से, कोई रखने ससुराल में रखने का तैयार नहीं था, तो वापस आई थी, वो भी माँ के साथ रहती थी। ये ट्वेंटी फाइव परसेंट पागल। और ये गुलाब माँ जोर जोर से चिल्लाती थी, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट पागल। ये पागलों के बीच में माँ रहती थी और सबकी माँ थी। तो माँ शारदा देवी हम सबकी माँ है। माँ की ममता, इनका वर्णन बीस मिनट में नहीं हो सकता, वो तो अनंत, उनकी महिमा अनंत काल तक भी बोलने से समाप्त नहीं होगी। श्री माँ के चरणों में यही प्रार्थना है। माँ ने अंतिम उनका जो उपदेश माँ ने कहा था, जब भी विपत्ति हो याद रखना तुम्हारी एक माँ है, बस इसमें सब कुछ आ गया। माँ के चरणों में यही प्रार्थना है कि माँ हम तुमको न भूले, इतना आशीर्वाद हमको दो। ऐसी उनके चरणों में प्रार्थना करते हुए आप सबके भीतर जो दिव्य चेतना विराजमान है उसको प्रणाम करते हुए, पूज्य गौतम जी महाराज को प्रणाम करते हुए, स्वामी सत्यदेवानंद जी को धन्यवाद देते हुए कि मुझे यह अवसर दिया, आप सबके प्रति धन्यवाद देते हुए मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद।